Hello everyone, welcome back my channel creative fashion hub Neelam Maurya. आज हम आपको लाइनिंग वाले सूट की स्टिचिंग करना सिखाएँगे। इसकी कटिंग की वीडियो मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में की है, आप पहले उस वीडियो को देखें फिर इस वीडियो को वॉच करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फ्रंट का पार्ट लेंगे इस तरीके से। ये हमारे राइट साइड है और ये जो ऊपर साइड है ये हमारे रॉन्ग साइड है और इसको इस तरीके से अच्छे से हम फैब्रिक को मैच करेंगे दोनों को, लाइनिंग को और मेन फैब्रिक को। और मिड से हम इस तरीके से मिड से एक स्ट्रेट स्टिच करेंगे। पहले हम सबसे पहले हम मिड से स्ट्रेट स्टिच करेंगे। इससे ये होगा हमारा फैब्रिक इधर उधर नहीं जाएगा, हमारा फैब्रिक फिक्स हो जाएगा। तरीके से हम थ्रेड को थ्रेड को कट कर लेंगे। और अब हम जिस तरीके से हमारा नेक पे कढ़ाई हो रखी है उसी के साइड से हाफ इंच का मार्जिन को छोड़ते हुए इस तरीके से, और हम जैसे जैसे हमारा ये नेक कढ़ा हुआ है, कढ़ाई की हुई है, उसी के साइड से स्टिच करते रहेंगे। हाफ वन फुट का मार्जिन को छोड़ते हुए हम स्टिच करते रहेंगे। इस तरीके से फैब्रिक को अच्छे से संभालते हुए हम स्टिच कर देंगे। ये देखिए हमने स्टिच कर दी है, वन फुट का मार्जिन को छोड़ते हुए इस तरीके से हमने स्टिच कर दी है। अब हमको फैब्रिक को कट कर देना होगा। हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम फैब्रिक को कट कर देंगे। इस तरीके से फैब्रिक को कट कर दिए। पूरे नेक का फैब्रिक हम कट कर देंगे। पूरे नेक पे हमें कट लगाने हैं। जहाँ पे ये हमारे कॉर्नर दिख रहे हैं वहाँ पे हमें अच्छे से कट लगाना है। कट हमको इस तरीके से लगाना है कि हमारी जो स्टिच है वो कट ना हो, ओनली हमारा फैब्रिक कट हो। और जो हमारा कॉर्नर है वहाँ पे अच्छे से कट लगाना है। बाकी हम थोड़ा बहुत डिसबैलेंस हो जाएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन जहाँ हमारा कॉर्नर है वहाँ पे अच्छे से हमें कट लगाना है। इस तरीके से ये कॉर्नर है हमारा, इस पर और हमारी स्टिच कट नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से हमें फैब्रिक पे कट लगाना है। और ये देखिए हमारे कट हो गए। अब इसको हम राइट साइड टर्न करेंगे और इस तरीके से हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए इस तरीके से राइट साइड पे हमारा इस तरीके से दिखेगा नेक। अब हम इसी तरीके से बैक वाले जो हमने फ्रंट का पार्ट कट किया है उसी को नेक का कट किया है, उस फैब्रिक को हम इस तरीके से बैक वाले नेक पे प्लेस करेंगे। इससे ये होगा जो हमारी नेक की वृत्त है वो इक्वल रहेगी। इस तरीके से नेक की वृत्त ओनली हमने वो ड्रॉ कर ली। और अब हमको जो बैक का नेक है हमारा वो सिक्स इंच का रहेगा हमारा। सिक्स इंच पे इस तरीके से लेंथ पे मार्किंग करी और अदर साइड भी हमने सिक्स इंच पे मार्किंग करेंगे। और जितना हमारा ब्रॉडनेस है नेक की उसको हमें मेज़र करना है, उसी के अकॉर्डिंग हमें नीचे उतनी ही ब्रॉडनेस पे कर देना है। और इस तरीके से अब हमें राउंड नेक चाहिए तो हमें राउंड शेप लगा देनी है इस तरीके से नेक पे और इसको डार्क कर देना है थोड़ा सा।
इस तरीके से डार्क कर देंगे और इसको अदर साइड टर्न करते हुए अदर साइड हम टर्न कर देंगे तो जो हमारा ये जो मार्किंग है नेक की वो अदर साइड भी प्लेस हो जाएगी। अच्छे से फैब्रिक को मैच करते हुए हैंड से टैप टैप कर देंगे और हमारा जो नेक है वो पूरा राउंड पूरा राउंड हो जाएगा। इस तरीके से टैप टैप कर देंगे तो अदर साइड भी हमारा नेक प्लेस हो जाएगा। और अब ये थोड़ा लाइट लाइट सा दिख रहा है नेक, अब हम इसको डार्क कर देंगे हैंड से और चौक की हेल्प से इस नेक को डार्क कर देंगे, जिससे हमें स्टिच करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इस तरीके से हम इसे डार्क कर देंगे तरीके से। और ये देखिए डार्क हो गया हमारा और हमने इसके नीचे अस्तर और ये राइट साइड है हमारा और जो ऊपर और नीचे है ये हमारा रॉन्ग साइड है और हम सबसे पहले स्ट्रेट स्टिच करेंगे, फिर हम ये राउंड स्टिच कर देंगे इस तरीके से। जिस तरीके से हमने फ्रंट का नेक की फिनिशिंग की थी इस तरीके से देखिए हमने स्ट्रेट स्टिच कर लिया। अब ये राउंड पे वन फुट का मार्जिन को छोड़ते हुए हम पूरे नेक के राउंड पे स्टिच कर लेंगे। इस तरीके से हमने फिर कट भी लगा लिए हैं हमने और अब हम इसको राइट साइड टर्न कर देंगे। राइट साइड टर्न कर देंगे। अब जो हमारा ये जो मार्जिन है हाफ़ इंच, इसको हम लाइनिंग की साइड को करते हुए इस तरीके से टॉप के स्टिच कर देंगे। पूरे राउंड नेक पे हम टॉप के स्टिच कर देंगे। इसी तरीके से हमें फ्रंट पे भी करनी थी स्टिच, वो भी हमने कर लिया और ये हमें बैक पे भी इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। इस स्टिच से ये होगा जो हम कभी लाइनिंग का फैब्रिक जो हमारा राइट साइड दिखता है वो राइट साइड नेक पे नहीं दिखेगा और नेक हमारा बहुत अच्छे फिनिशिंग से बनेगा। इसलिए हम ये स्टिच टॉप की लगाते हैं बैक के साइड पे। इस तरीके से हम पूरे राउंड पे स्टिच कर लेंगे ये। ये देखिए इस तरीके से हमने स्टिच कर ली है पूरे नेक पे, फ्रंट पे भी कर ली है। ये हमारा फ्रंट के पे भी हमने कर ली इस तरीके से स्टिच टॉप की और ये हमारा बैक के भी हमने कर ली। इस तरीके से हमारा बैक का नेक है। अब हमको इसके शोल्डर अटैच करने हैं तो इस तरीके से देखिए राइट साइड राइट साइड हमने किया, बैक और फ्रंट का राइट साइड मैंने ले लिया और अब हमको ये जो इसकी लाइनिंग है इसको ओपन करना है। फ्रंट और बैक दोनों के शोल्डर के हमें लाइनिंग को ओपन इस तरीके से करना है। राइट साइड हमारा ये रहेगा, ये देखिए राइट साइड है हमारा और रॉन्ग साइड हमारा ऊपर रहेगा। और अब हमको राइट दोनों की स्टिच को मैच करना है, बैक और फ्रंट के पार्ट की स्टिच को मैच करना है और हमें इस साइड से लाइनिंग के साइड से वन फुट का मार्जिन को छोड़ते हुए स्ट्रेट स्टिच कर देनी है इस तरीके से। इस तरीके से वन फुट का मार्जिन रखते हुए हम स्ट्रेट स्टिच कर देंगे और हम सोलर शोल्डर पे डबल स्टिच करेंगे अच्छे से फैब्रिक को संभालते हुए स्टिच करनी है हमको। अब हम डबल स्टिच करेंगे, इसलिए हम फैब्रिक को रिवर्स करेंगे और हम डबल स्टिच कर लेंगे।
इस तरीके से हम थ्रेड कट कर लेंगे और हमारा ये देखिए हमने इस तरीके से स्टिच कर लिया। अब इसको हम इस तरीके से टर्न करते हुए और इस तरीके से देखिए ऐसा आता है। और इसको देखो अब हम इस तरीके से टर्न करेंगे तो जब हम स्टिच होगी, ये देखिए कितने फिनिशिंग से लगी है, हमें कोई भी शोल्डर पे ऐसा नहीं लग रहा हमने स्टिच किया हुआ है। मार्जिन है वो अंदर की साइड हाइड हो गया। इस तरीके से देखिए मार्जिन जो है हमारा अंदर के लिए हाइड हो गया और ऊपर साइड में और राइट साइड हमारा बिल्कुल फिनिशिंग से शोल्डर अटैच हो गया है। इस तरीके से हमने दोनों शोल्डर अटैच कर लिए। देखिए इस तरीके से दोनों शोल्डर हमने अटैच कर लिए। अब हमको ये शोल्डर के साइड जो हमारा लाइनिंग है इसको अटैच करना है, तो इसके लिए हमें रफली इस तरीके से दोनों फैब्रिक को अच्छे से फिक्स कर देना है और हमको इस पर एक रफली स्टिच कर लेनी है। रनिंग स्टिच हमें इस पर कर लेनी है इस तरीके से, जिससे हमारा जो फैब्रिक है वो फिक्स हो जाए, डिसबैलेंस ना हो। सिलाई करते समय हमको जब हम स्लीव अटैच करेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसलिए हम ये पहले स्टिच करके लाइनिंग के फैब्रिक को फिक्स कर लेते हैं। इसी तरीके से हम दोनों शोल्डर पे फैब्रिक को सिक्योर कर लेंगे और अच्छे से संभालते हुए करना है, नहीं तो संभाल के नहीं करेंगे तो हमारा फैब्रिक डिसबैलेंस हो जाएगा। इस तरीके से देखिए हमने दोनों शोल्डर पे स्टिच कर ली है। अब हमको करनी है फिटिंग। तो ये हमारे राइट साइड है और जो ऊपर साइड है ये हमारा रॉन्ग साइड है और ये हमने फ्रंट साइड पे लिया हुआ है, जो ऊपर हमारा साइड है फ्रंट साइड है। और इसका हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। रफली पहले आर्म होल की मार्किंग करेंगे तो हम 8.5 इंचेस पे मार्किंग कर रहे हैं ये राउंड। और ये हम फ्रंट का ही जो हम कर्व होता है वो कर्व के साइड से ही हम ये मार्किंग करते हैं। इससे ये होता है हमारा एक सोल, एक जो हमारा आर्म होल होता है टाइट नहीं होगा और एक लूज नहीं होगा, दोनों ही बराबर मेजर पे होगा। और इस तरीके से अब हम एक सेवन इंचेस पे मार्किंग कर लेते हैं, ये वेस्ट की है और एक सेवन इंचेस पे है हमारी ये हिप की मार्किंग। इस तरीके से दोनों साइड से हम सेवन इंचेस पे है हमारी वेस्ट की और सेवन इंचेस फिर अगेन होगी हमारी हिप की। इस तरीके से अब हमको चेस्ट है, चेस्ट है हमारे thirty six inches, thirty six inches का हाफ होगा एटीन इंचेस। एटीन इंचेस पे इस तरीके से हम जो हमने मार्किंग रफली आर्म होल की थी उसी के अकॉर्डिंग हम इस पर ये एटीन इंचेस एडजस्ट कर देंगे। और हम अब फिर हम वेस्ट लगाएंगे। वेस्ट है हमारी थर्टी इंचेस, थर्टी इंचेस का हाफ होगा फिफ्टीन इंचेस, फिफ्टीन इंचेस पे इस तरीके से हम मार्किंग कर देंगे। सूट के मिड में मेज़र टेप को हम रखेंगे और seven, seven point five inches उस साइड होना चाहिए, सेवन पॉइंट फाइव इंचेस इस टाइप इस साइड होना चाहिए। इस तरीके से हमारा फिफ्टीन इंचेस हो जाएगा। और हमको वेस्ट पे, वेस्ट भी है हमारी थर्टी सिक्स इंचेस, उसका हाफ होगा एटीन इंचेस, एटीन इंचेस पे हमें मार्किंग कर लेनी है बोथ साइड इस, इस तरीके से। और फिर जो हमारी फिटिंग की कर्विंग होती है उसी के जो मार्किंग लगाए हमने उसी के अकॉर्डिंग हमें इस तरीके से कर्व लगा देना है। ये जो हमारी होगी इस पर हमें स्टिच करनी होगी। ये दोनों बोथ साइड हमको कर्व लगा देना है वेस्ट का और हिप से कर्व को हमें अटैच कर देना है। इस तरीके से हमें स्टिच करनी है, डबल स्टिच करनी है। इस तरीके से हमें बोथ साइड इस साइड इस तरीके से डबल स्टिच हमें लगानी है। अब हम आपको मशीन पर लगा के दिखाते हैं स्टिच। इस तरीके से हमें फैब्रिक को अच्छे से पकड़ना है क्योंकि इसमें हमारी लाइनिंग है, इसलिए हमारा कोई भी फैब्रिक छूटना नहीं चाहिए। सारे फैब्रिक को अच्छे से पकड़ के सिक्योर करके फिर हमको स्टिच करनी है। इस तरीके से चारों फैब्रिक को अच्छे से पकड़ते हुए एडजस्ट करते हुए और हमें जिस तरीके से हमने कर्व किया है उसी के तरीके से हमें स्टिच कर देना है। और हमें हिप की साइड से फैब्रिक को अच्छे से पकड़ते हुए हिप की साइड से हमें फिर रिवर्स कर देना है। तो फैब्रिक को हमें इस यहाँ पे थोड़ा सा हम वन टू टाइम स्टिच कर लेंगे, फिर हम फैब्रिक को फिर रिवर्स कर देंगे और हम इस तरीके से डबल स्टिच कर लेंगे। इसी तरीके से बोथ साइड डबल स्टिच हम कर लेंगे। ये देखिए हमारी दोनों बोथ साइड फिटिंग के स्टिच कंप्लीट हो गई है। अब हम इसी तरीके से ये हो गई हमारी। अब ये आर्म होल है ये फ्रंट हमारा। अब हम ये स्लीव की फिटिंग करेंगे इस तरीके से फिटिंग की स्टिच करेंगे। जिस तरीके से हमने उसका आर्म होल फ्रंट से लिया था उसी तरीके से इसका भी हमने आर्म होल मेज़र कर लिया है और इधर बॉटम भी हमने इस तरीके से इस पर भी हमने मार्किंग कर लिया और इसी के ऊपर हमें अब स्टिच कर देना है। मार्किंग के ऊपर ही हमें स्टिच कर देना है इस तरीके से। मार्किंग के अकॉर्डिंग हमें स्टिच कर देना है और इस पर भी हमें डबल स्टिच करनी है, इसलिए हम फैब्रिक को फिर से रिवर्स करेंगे और हम डबल स्टिच कर देंगे। इसी तरीके से हमें बोथ स्लीव स्टिच करनी है। इस तरीके से हमारी स्लीव की स्टिचिंग कंप्लीट हुई, ये हमने स्टिच कर ली है। अब हम इसको स्लीव को अटैच करना बताएंगे। ये जो हमारा ऊपर साइड है ये राइट साइड है, ये हमारा इस तरीके से फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड जो कर्व दिया हुआ है इस तरीके से हमने स्लीव को भी राइट साइड टर्न कर लिया और हमको कर्व से कर्व्स के साइड मिलाना है। इस तरीके से हमने स्लीव में भी कर्व दिया है और हमने सूट के भी फ्रंट पार्ट में कर दिया है। इस तरीके से हमको स्लिप को पहले देख लेना है, चेक कर लेना है कि हमारा फिट आ रहा है। इस तरीके से हमें इंसर्ट कर देनी है। स्लीव्स कर्व हमारा कर्व की साइड में ही आना चाहिए, इस तरीके से हमें ध्यान रखना है। और इस तरीके से स्लिप को हमको पहले एक बार चेक करके देख लेना कि हमारी स्लिप बिल्कुल फिट बैठ रही है। अगर हमारी थोड़ा सा भी कुछ स्लिप लूज़ या टाइट होती है तो उसको हमको सिल के फिर से बिल्कुल फिक्स कर लेनी है। इस तरीके से हमें चेक करना होगा। सबसे पहले दोनों के स्टिच को मैच करना है, स्लिप की और फिटिंग की स्टिच को हमें मैच करना है और फैब्रिक को अच्छे से पकड़ते हुए पूरे आर्म होल राउंड पे इस तरीके से फैब्रिक को मेजर कर लेना है। इस तरीके से देखिए, अब हमने इसको सिलाई को दोनों को मैच किया और जो मार्जिन है दोनों का, हमारा स्लिप का और फिटिंग सूट का, उसको इस तरीके से हमें हाइड कर देना है, इस तरीके से फोल्ड कर देना है। और ये हमारा स्लिप का मार्जिन और स्लिप के मार्जिन को भी इस तरीके से टू फोल्ड करते हुए फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड कर देना है। और अब हमको इस, इस पर स्टिच कर देनी है। फैब्रिक को अच्छे से संभालते हुए स्टिच करना है, फैब्रिक हमारा डिसबैलेंस नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी उतनी अच्छी फिटिंग नहीं आएगी। इस तरीके से अब हमें पूरे आर्म होल राउंड पे स्टिच कर देनी है और हमको स्लिप पे भी डबल स्टिच करनी है। अच्छे से फैब्रिक को और सूट के फैब्रिक को और स्लीव के फैब्रिक को संभालते हुए वन फुट का मार्जिन को छोड़ते हुए पूरे आर्म होल पे स्टिच कर देनी है। इस तरीके से देखिए हमारी स्लीव दोनों अटैच हो गई हैं कितने अच्छे तरीके से। कर्व को कर्व साइड से हमने मैच करते हुए स्टिच किया है। इस तरीके से देखिए हमारी दोनों स्लीव अटैच हो गई हैं। अब बस हमको इसको बॉटम फोल्ड करना है और हमारा ये सूट पूरा रेडी है। इस तरीके से देखिए, और इसका देखिए कितने अच्छे से फिनिशिंग से हमारी अटैच हो गई हैं। और ये देखिए इसका नेक, ये हमारा फ्रंट नेक है। इस तरीके से ये फ्रंट नेक है हमारा, कितने फिनिशिंग से बनके तैयार हो गया है। और ये देखिए पूरा सूट हमारा बनके रेडी है। इस तरीके से देखिए, ये देखिए, और हमने देखिए ये बॉटम भी कितने अच्छे से फिनिशिंग से हैंड स्टिचिंग करके फिनिश कर लिया है। बॉटम भी हमने इस तरीके से हमारा सूट पूरा बनके रेडी हो गया। ये है नेक इसका और ये पूरा रेडी सूट हमारा बनके तैयार हो गया। ये स्लीव है हमारी।